सल्मान खान यू तो हमेशा ही खबरों में रहते हैं लेकिन जब उनकी लव लाइफ की बात आती है तो हर कोई कुछ जादा ही एक्साइट हो जाता है जी हाँ, अब सल्मान खान की लव लाइफ से जुड़ी नई बात हम आपको बताने जा रहे हैं ये तो हर कोई जानता है कि दवंग खान एक जमाने में नीली आखो वाली एश्वर राय बच्चन के प्यार में दीवाने थे जहां अपनी सारी एक्स गुल्फरेंड से दोस्ती रुखते हैं सलमान तो वही एश्वर राय नहीं देखना चाहती है उनके शकल पाउजूद इसकी अब लीजी सलमान खान के शो में नजर आ गई है एश्वर राय बच्चन और सलमान के उडगए है होश दरशल रिसेंटली अनिल कपूर एश्वर राय बच्चन और आजकुमार राय स्टारर सिल्म फणरे खान का सलमान के रियालिटी शो दस का दम में प्रमोशन हुआ जहाँ सलमान खान के शो में अपने फिल्म को प्रमोट करने के लिए अनील कपूर फिल्म में उनकी ऐंस्क्रीन बेटी के साथ पहुचे यहाँ अनील कपूर के साथ सलमान की मस्तिज जारी थी कि उस वक्त सलमान के सामने बिग स्क्रीन पर एशवर्य राइब staying आ जाती है अब ऐश्वर्या के गाने जवा है मोहबत पर सल्मान क्यू हो गए शर्म से लाल वो ही जाने लेकिन इतना तो साफ है कि इनकी लव स्टोरी शायद ही कोई भूल पाए कैर जो भी हो ऐश्वर्या के अलावा सल्मान का उनके हजबिन अभिशेक बच्चन से अच्छा रिष्टा है बता दे कि फन्ने खान तीन अगस को रिलीज हो रही है और सल्मान खान फिलाल भारत की शुटिंग में बिजी है बॉल वुड की तमाम खबरों के लिए देखते रही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले सल्मान खान यू तो हमेशा ही खबरों में रहते हैं लेकिन जब उनकी लव लाइफ की बात आती है तो हर कोई कुछ जादा ही एक्साइट हो जाता है जी हाँ अब सल्मान खान की लव लाइफ से जुड़ी नई बात हम आपको बताने जा रहे हैं ये तो हर कोई जानता है कि दवंग खान एक जमाने में नीली आँखो वाली एश्वर राय बच्चन के प्यार में दीवाने थे जहाँ अपनी सारी एक्स गल्फरेंड से दोस्ती रुखते हैं सल्मान तो वही एश्वर राय नहीं देखना चाहती है उनके शकल पाउजूद इसकी अब लीजिए सल्मान खान के शो में नजर आ गई है एश्वर राय बच्चन और सल्मान के उडग गय है होश फिल्म में उनकी ओन स्क्रीन बेटी के साथ पहुचे यहाँ अनिल कपूर के साथ सल्मान की मस्ति जारी थी कि उस वक्स सल्मान के सामने बिग स्क्रीन पर एश्वर राय बच्चन आ जाती है और फिर भाई जान का मूद देखना तो बनता है दरसल स्क्रीन पर फनने खान का ट्रेलर चलाया जाता है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले